दुनिया के सबसे ऊंचे पेड़ों में शुमार Eucalyptus खेती के लिहाज से कितना है फायदेमंद। कार्यक्रम में आज होगी Eucalyptus की खूबियों पर चर्चा।
नमस्ते, कार्यक्रम बातें खेती की में आपका स्वागत है। मैं हूं स्मिता सिंह। आज बात करेंगे एक ऐसी खेती के बारे में जिसके लिए कहा जा सकता है कि कम लागत, थोड़ी मेहनत और मुनाफा ज़्यादा। जी हाँ, आज हम बात करेंगे Eucalyptus के बारे में, जिसे नीलगिरी या फिर आम भाषा में सफ़ेदा भी कहा जाता है। और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं अवधेश शुक्ला जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है स्टूडियो में।
धन्यवाद आप।
सर, जैसा अभी मैंने कहा कि कम लागत, थोड़ी मेहनत और मुनाफा ज़्यादा, कितनी सच्चाई है बात में?
देखिए, बहुत अच्छा आपने प्रश्न किया है। इतनी तेजी से बढ़ने वाला ये पौधा है कि ऑस्ट्रेलिया में ये प्राकृतिक रूप से जब ये सात साल का होता है तो 35 मीटर लंबा हो जाता है।
जी।
तो आप खुद ही समझ लीजिए कि इतनी तेज़ी से बढ़ने वाला पौधा हमको कितना ज़्यादा लाभ दे सकता है। और सबसे बड़ी बात Eucalyptus की ये है कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर के और बयालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक हमको इसे उगाने में कोई भी परेशानी नहीं होती।
सर, जैसा आपने अभी कहा कि इसमें बहुत ज़्यादा लागत नहीं लगती है, बहुत थोड़ी मेहनत की ज़रूरत होती है, तो अगर हम Eucalyptus की बात करें तो किस तरीके की जलवायु इसके लिए बहुत सही मानी जाती है? जल ऐसा ना हो कि बहुत ठंड में उगाया जाता है, बहुत गर्मी में, तो जलवायु कैसी होनी चाहिए इसके लिए?
देखिए, जैसा भी मैंने अभी आपको बताया कि टेम्परेचर का इस पर कोई ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता है, तो समशीतोष्ण जलवायु जो है वैसे तो इसके लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त होती है, लेकिन अगर शीतोष्ण जलवायु से लेकर के अगर हल्की ग्रीष्मकालीन की बसंतकालीन भी अगर हमारा पीरियड है तो इसके लिए जो है जो है उपयुक्त होता है।
जी। भूमि को उपयोगी बनाने के लिए या किस तरीके की भूमि उपयोगी होती है इसके लिए जिसमें ये आसानी से फल फूल सकता है?
देखिए, अपने यहाँ जो भूमि है वो दोमट और मटियार भूमि इसके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयुक्त होती है। उसका कारण ये है कि इसकी लंबाई बहुत ज़्यादा होती है।
जी।
तो जड़ों का मजबूत होना स्वाभाविक है। तो जितनी मिट्टी जो हमारी भुरभुरी होगी, जितनी मिट्टी जो हमारी कठोर होगी, उसका इसके ऊपर प्रभाव पड़ता है। तो बलुआ दोमट मिट्टी जो होती है उसमें जड़ें जो हैं बहुत जल्दी खुल जाती हैं और दोमट और मटियार भूमि में जड़ें जो हैं अच्छी तरीके से पकड़ लेती हैं। तो इसलिए जो इसके लिए भूमि है वो दोमट या मटियार या दोमट मटियार भूमि बहुत ही उपयुक्त होती है।
और साथ ही साथ इसमें जो है बहुत ज़्यादा कोई जल निकास की आवश्यकता नहीं है। हल्का सा अगर जल भराव भी हो रहा हो तो उस भूमि में भी यूकेलिप्टस को पैदा किया जा सकता है।
जी, मान लीजिए किसान है जो पहली बार यूकेलिप्टस, उसने सोचा है कि वो यूकेलिप्टस की खेती करे, तो उसे अपने खेत की भूमि को किस तरीके से तैयार करना चाहिए यूकेलिप्टस की खेती के लिए?
देखिए, सबसे पहले तो उसको मृदा परीक्षण कराने लेना चाहिए और मृदा परीक्षण कराने के बाद उसका उसका पीएच अम्लानुपात जो है वो ये देख लेना चाहिए कि मिट्टी हमारी अम्लीय अथवा क्षारीय तो नहीं है।
जी। जी।
अब उसके बाद जो है जिस तरीके से अन्य फसलों के लिए हम मिट्टी को तैयार करते हैं उसी तरीके से हम जो है मिट्टी को अच्छी तरीके से दो तीन जुताई, पहली जुताई मिट्टी पलटने वाले हल से कर लें।
बिल्कुल।
अगर मिट्टी पलटने वाला हल नहीं है तो हम ट्रैक्टर फार्मिंग अगर करते हैं तो हमको हैरो से एक जुताई कर देनी चाहिए।
जी। जी।
और उसके बाद देसी हल से जो जुताई करनी है और देसी हल नहीं है तो ऐसी दशा में हैरो से जुताई कर लें और जुताई करने के बाद खेत को तैयार कर लें।
जी। कहा जाता है कि इसके लिए बहुत ज़रूरी नहीं होता कि बहुत उपजाऊ भूमि हो या बहुत अच्छी भूमि हो, क्या ऊसर भूमि में इसकी खेती की जा सकती है?
देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न आपका है। छः दशमलव पाँच से सात दशमलव पाँच जो है इसके लिए उपयुक्त होती है।
जी।
लेकिन यदि अगर हमारा जो हल्का क्षारी है, जिसको हम कहते हैं एट पी एच तक, उसमें भी हम यूकेलिप्टस का जो है पौधे को उगा सकते हैं।
जी। जी।
लेकिन उसमें उगाने पर यह है कि उसमें जो है नमी बराबर बनाए रखी जाए ताकि जो है नीचे की परत से जो है वो क्षारीय लवण ऊपर आकर के उसकी जड़ों को प्रभावित ना करें।
ना करें। जलवायु की बात हो गई, भूमि कैसे तैयार करें वो बात कर ली। अब बात आती है बीज की, तो इसका बीज कहाँ-कहाँ से एक किसान प्राप्त कर सकता है?
इसको बीज को प्राप्त करने के लिए सबसे बढ़िया जो है उत्तर प्रदेश में जो है वो है राज्य वन अनुसंधान संस्थान कानपुर, यहाँ से इसका बीज प्राप्त होता है।
जी।
और वन विभाग जो है उसने जो है हर तहसील में और हर जिला स्तर पर जो हमारे फॉरेस्ट का जो डिपार्टमेंट है वो इसका बीज ला करके और खुद ही इसकी पौध तैयार कर देता है।
जी। जी।
तो अगर जो किसान बहुत बड़ी संख्या में यदि नहीं लगाना चाहते हैं तो उनके लिए तो अच्छा ये होगा कि वो वन विभाग से जाकर के और सीधा जो है पौधा ही ले आए और उस पौधे को ला करके लगा लें। लेकिन अगर बड़ी मात्रा में अगर कोई किसान जो है लगाना चाहता है तो वो कानपुर जैसे संस्थान से बीज लेकर के आए और उसके बाद उसकी नर्सरी तैयार करें और नर्सरी तैयार करने के बाद जो हमारा पौधा हो उसका रोपण करना चाहिए।
जी। जी। अगर एक किसान बीज बोना चाहता है खेत में और एक किसान है जो उसकी पौध लगाना चाहता है, तो दोनों विधियों में अंतर क्या होगा?
अगर हम पौध लगाते हैं तो स्वाभाविक है कि उसका जो नर्सरी है वो वन विभाग ने तैयार करके और आपको पेड़ दे दिया है।
जी।
और अगर हम सीधा बीज लेकर के आते हैं तो हमारे लिए फिर यह है कि हम पहले सीड बेड तैयार करें।
जी।
तो उसके लिए सीड बेड तैयार करने के लिए जो है चौड़ाई उसकी दो मीटर रखें क्यारी की, लंबाई आवश्यकता अनुसार कितनी भी रख सकते हैं। और उसके बाद उसमें जो है हम गोबर की खाद लेकर के उसमें अच्छी तरीके से मिला दें ताकि मतलब हमारी पौध स्वस्थ आए।
जी। जी।
हालांकि यूकेलिप्टस के लिए कोई ज़्यादा उर्वरकों की और खाद की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन चूंकि हम पौध स्वस्थ पौध हमें चाहिए इसलिए उसमें कंपोस्ट या गोबर की खाद थोड़ी सी नर्सरी में में डाल डाल दें।
जी।
पर्याप्त मात्रा में नमी होनी चाहिए और ऐसी दशा में उसको जो है हम बीज को कतारों में डाल देते हैं, लाइन बना करके और बीज को हम डाल देते हैं।
जी।
तो इस तरीके से ये जो है बीज जमता है और जमने के बाद ये जो है लगाने के योग्य इसके पौधे तैयार हो जाते हैं।
जी। तो जैसा आपने अभी जाना कि जलवायु कैसी होनी चाहिए, भूमि किस तरीके से उसके लिए तैयार करनी है, क्या-क्या सावधानियां आपको बरतनी है अगर आप बीज बोने जा रहे हैं खेत में या फिर आप पौध लगाने जा रहे हैं। कुछ और ज़रूरी बातें जानेंगे अवधेश शुक्ला जी से, बताएंगे कुछ और महत्वपूर्ण बातें यूकेलिप्टस से जुड़ी हुई, क्या-क्या खासियतें इसकी होती हैं, किस-किस चीज़ में यूकेलिप्टस का इस्तेमाल होता है लकड़ी के अलावा भी, बताएंगे सब कुछ, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद।
यूकेलिप्टस की पत्ती हरी अवस्था में उसने तेल दिया, गिरी सूख गई तब भी उसने काम दिया, और अगर सड़ गई तब भी उसने काम दिया, तो वो आपकी कंपोस्ट बन गई।
जी।
तो यूकेलिप्टस का जो पूरा पौधा है उसमें कहीं भी कोई ऐसी चीज नहीं है जो आपको फायदेमंद ना हो।
ब्रेक के बाद एक बार फिर स्वागत है आपका कार्यक्रम बातें खेती की में। आज हम बात कर रहे हैं यूकेलिप्टस के बारे में। यूकेलिप्टस मुख्यतः पौधा है ऑस्ट्रेलिया का, लेकिन आज यूरोप और अफ्रीका जैसे देशों में भी भारत के साथ साथ इसकी खेती हो रही है। और सबसे ज़्यादा हैरानी की बात जो है वो ये है कि ऑस्ट्रेलिया से ऑस्ट्रेलिया के बाद सबसे ज़्यादा इसके जो पौधे हैं वो ब्राज़ील में पाए जाते हैं। सबसे ज़्यादा जो इसके पेड़ हैं उनकी संख्या ब्राज़ील में ज़्यादा है। सर, हम बात कर रहे थे ब्रेक पर जाने से पहले कि पौध का रोपण कैसे करें और बीज किस तरीके से खेत में उगाएं। अब बात आती है कि पौध अगर आपको रोपनी है तो सावधानी क्या-क्या किसान को बरतनी होगी, किस किस तरीके से उसको पौध रोपनी होगी।
अपने जो भारतवर्ष में किसान जो है इसका रोपण करता है तो दो तरीके से रोपण करता है। एक तो जो छोटे किसान होते हैं वो अपनी खेतों की मेड़ों पर इसको लगाते हैं, चारों तरफ से मेड़ों पर लगा देते हैं और मेड़ों पर जो है ये पौधा अपना जो है बढ़ता रहता है और भीतर खेत में जो है पूरी अपनी खेती करते रहते हैं।
जी।
तो उसके लिए तो ये है कि मेड़ पर दो मीटर के अंतराल पर, दो मीटर के फासले पर जो है वो गड्ढे बना लेते हैं और उसमें थोड़ा सा गोबर या कंपोस्ट की खाद उस गड्ढे में पानी मिट्टी में मिला करके और उसमें उन पौधों को लगा देते हैं। लगाने के बाद तुरंत जो है कि उनकी जड़ें जो हैं अच्छी तरीके से मिट्टी में विस्थापित हो जाएं, उसकी सिंचाई कर देते हैं। दूसरा तरीका जो है वो ये है कि किसान यदि खेत में, पूरे खेत में एक लंबे क्षेत्रफल में लगाता है तो वो खेत के मध्य में लगाने वाली बात आती है।
जी।
तो ऐसी दशा में पौधे से पौधे की दूरी और लाइन से लाइन की दूरी का विशेष ध्यान रखना पड़ता है।
जी। जी।
अब अगर उसने पौधे से पौधे की दूरी जो है दो दशमलव पाँच रखी है तो लाइन से लाइन की दूरी जो है भी उसको जो है दो दशमलव पाँच रखनी चाहिए।
जी। जी।
इसको सुनिश्चित करके ट्रैक्टर चला करके हम पहले फरो खोल लेते हैं और जब हमारी फरो खुल जाती है तो वहाँ पर हम एक आदमी फावड़ा लेकर के और दूसरा आदमी पौधे लेकर के इस तरीके से तैयार रहता है।
जी। जी। जी।
तो जहाँ पर जो हमारी फरो का अंतराल है, जहाँ पर हमारी फरो एक दूसरे को काटती हैं, वहाँ पर हमारा ये पता चल जाता है कि हमारा डिस्टेंस लाइन से लाइन का है, पौधे से पौधे का ये हमारी दूरी है।
बिल्कुल।
वहाँ पर वो पौधा लगाया और चारों तरफ से उसमें वो मिट्टी डाल देते हैं और इस तरीके से जो है हम उनकी रोपाई करते चले जाते हैं।
जी।
और रोपाई करने के बाद तुरंत उसकी सिंचाई अवश्य कर देनी चाहिए ताकि जड़ें जो हैं अच्छी तरीके से मिट्टी में लग जाएं।
सर, जैसा आपने कहा कि इसकी सिंचाई तुरंत ज़रूर कर देनी चाहिए। कहा जाता है Eucalyptus के बारे में एक भ्रांति है या सच है, आ, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि ऐसा कहा जाता है कि Eucalyptus जो है वो ज़मीन का पानी सोख लेता है, ज़मीन को एकदम मतलब निर्जीव कर देता है, उसके पानी को नहीं रहने देता। तो इस तथ्य में कितनी सच्चाई है कि Eucalyptus पानी से बर्बाद कर देता है, मतलब ज़मीन में पानी नहीं रहने देता?
देखिए, आपने इतना बढ़िया प्रश्न किया है कि लोगों के दिमाग में ये बात है कि ये दलदली क्षेत्रों में लगाना चाहिए, इसे पानी की बहुत आवश्यकता होती है।
बिल्कुल।
प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती है।
जी।
आप देखिए कि सड़कों के किनारे कितना Eucalyptus लगा हुआ आपको मिलेगा और एक से एक स्वस्थ पौधा खड़ा हुआ मिलेगा।
जी।
क्या वहां पानी लगाया जाता है? नहीं लगाया जाता है। तो ये स्वयं में ही ये प्रमाण है कि इसको बहुत पानी की आवश्यकता नहीं होती है।
नहीं होती। जी। मतलब अगर एक किसान है जिसने खेत में अपनी मैट पर लगा लगाया है या खेत में लगाया है और उसके साथ कोई सहफसली फसल वो उगा रहा है, तो ज़रूरी नहीं है कि इसकी सिंचाई वो अलग से करे। उस फसल के साथ भी अगर सिंचाई करेगा तो उस पौधे के लिए पर्याप्त है।
हाँ, पर्याप्त है। अधिकांशतः देखा गया है कि जो बहुत अच्छे किसानों के यहाँ मैंने जाकर के देखा है, वो छः मीटर तक लाइन से लाइन की दूरी कर देते हैं।
जी।
और ऐसी दशा में उसमें गेहूं, धान और गन्ना बहुत अच्छी फसल लेते हैं।
जी।
तो अब जब गेहूं, धान और गन्ना की वो फसल ले रहे हैं तो ऐसी दशा में यूकेलिप्टस को ना तो सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है और ना अलग से उर्वरकों को देने की आवश्यकता पड़ती है।
जी। क्योंकि कहा जाता है कि गन्ना जो है वो यूकेलिप्टस से ज़्यादा पानी उसके लिए ज़रूरी होता है।
जरूरी होता है, धान के लिए उससे पानी जरूरी होता है, गेहूं में भी जो है पांच पानी लगाए जाते हैं। तो ऐसी दशा में कहीं पर भी यूकेलिप्टस को अलग से जो हमारा खर्चा हम करते हैं और बाग हम लगाते हैं, कुछ करते हैं तो उसमें पानी लगाते हैं, उर्वरक लगाते हैं, तो यूकेलिप्टस में ये खर्चा भी हमको नहीं करना पड़ता है, इसकी लागत भी जीरो हो जाती है,
जी। जी, यानी कुल मिला के कहा जा सकता है कि ये महज एक भ्रांति है कि यूकेलिप्टस जो है उसे बहुत पानी की ज़रूरत होती है, वो ज़मीन का पूरा पानी सोख लेता है, वो किसी भी सहफसली फसल के साथ अपनी पानी की जो ज़रूरत है उसे पूरी कर सकता है।
पूरे कर लेता है।
सर, जैसा अभी आपने कहा कि सहफसली फसल में गेहूं, गन्ना और जो धान है, ये तीन मुख्य फसल हैं जो इसके लिए सही होती हैं।
धान।
कोई ऐसी फसल भी है जिसे इसके साथ नहीं उगाना चाहिए जो यूकेलिप्टस उसको हानि पहुंचा सकता है?
देखिए, ज़्यादा जो उर्वरा स्तर को खींचने वाले, ज़्यादा पौष्टिक जो हमारा उर्वरता स्तर को खींचती है, जैसे मेंथा है।
जी।
मेंथा एक ऐसी फसल है कि जो पोषक तत्वों को ज़्यादा खींच लेती है।
जी।
यद्यपि मेंथा में पानी लगता है, लेकिन पोषक तत्वों को ये ज़्यादा खींचती है। तो ऐसी दशा में इसको अगर हम लगाएंगे तो हमको उर्वरकों की या तो मात्रा बढ़ानी पड़ेगी, और अगर हम मात्रा नहीं बढ़ाते हैं तो हमारे यूकेलिप्टस की बढ़वार पर जो है इसका प्रभाव पड़ेगा।
जी। बहुत अच्छी बातें आपने हमें बताई कि कौन-कौन सी फसल इसके लिए ज़रूरी है और कौन-कौन सी फसल को आपको इसके साथ लगाने से बचना है। कुछ और ज़रूरी बातें आपसे जानेंगे यूकेलिप्टस से जुड़ी हुई, लेकिन फ़िलहाल एक छोटा सा ब्रेक हमें लेना होगा। दोस्तों, जैसा आपको डॉक्टर अवधेश शुक्ला जी ने बताया कि गन्ना, धान और गेहूं तीन ऐसी फसलें हैं जिन्हें आप यूकेलिप्टस के साथ उगा सकते हैं। मेंथा के लिए आपको इससे बचना होगा। कुछ और ज़रूरी बातें आपको बताएंगे इस छोटे से ब्रेक के बाद।
यूकेलिप्टस का तेल यूकेलिप्टस की लकड़ी से भी ज़्यादा महंगा होता है और ये मेडिसिन में जो है बहुत ही ज़्यादा काम आता है।
जी। जी। यूकेलिप्टस का जो पौधा होता है वो कितने समय में, कितने वर्ष में पूर्ण हो जाता है जब एक किसान उससे मुनाफा ले सकता है? ब्रेक के बाद एक बार फिर स्वागत है आपका कार्यक्रम बातें खेती की में। बात कर रहे हैं हम यूकेलिप्टस के बारे में, जिसे नीलगिरी और आम भाषा में सफ़ेदा भी कहा जाता है। सर, ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि यूकेलिप्टस कहाँ-कहाँ लगाना फ़ायदेमंद होता है, सहफसली फसलें कौन सी इसके लिए अच्छी होती हैं। तो आपने जैसा कहा कि मेंढ पर भी लगाते हैं या दूरी बनाकर लगाते हैं तो अच्छा होता है, लेकिन एक सवाल जो मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि सिर्फ मेड़ पर लगाना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है या कोई किसान चाहे कि उसे सिर्फ यूकेलिप्टस की खेती करनी है, वो कोई सहफसली फसल नहीं उगाना चाहता, तो उसके लिए कितना फ़ायदेमंद है?
देखिए, इतना उत्तम प्रश्न आपका है। मेड़ पर लगाते हैं छोटे काश्तकार,
जी।
और छोटे काश्तकार इसको लगाते हैं तो ये, ये तो स्वाभाविक है कि सात आठ साल में उसको एक अच्छा पैसा देता है।
जी।
लेकिन इसके साथ साथ एक बहुत अनोखी चीज़ ये है कि जब पाँच साल का यूकेलिप्टस का पौधा हो जाता है तो दो क्विंटल प्रति वर्ष के हिसाब से हमको ईंधन भी देता है।
जी।
तो अगर एक वर्ष के में हमको जो है एक पौधा दो क्विंटल हमको जो दे रहा है और एक परिवार में पांच लोग हैं, तो अगर किसी किसान ने बारह पेड़ लगा दिए हैं तो बारह पेड़ जो है अगर वो लगा देता है तो ईंधन की समस्या का समाधान हो जाता है।
जी। जी। जी।
तो छोटे किसान तो जिनके पास वो बीच में नहीं लगा सकते, बीच में लगाएंगे तो स्वाभाविक है कि जितनी अच्छी फसल होगी उतनी सहयोगी में उतनी फसल नहीं मिल पाएगी।
यूकेलिप्टस में उसकी लकड़ी के अलावा महत्वपूर्ण चीज़ों में उसकी पत्तियां आती हैं। कहा जाता है कि इसकी पत्तियों से तेल बनाया जाता है जो बहुत उपयोगी होता है। कितनी सच्चाई है इस बात में?
देखिए, यूकेलिप्टस का तेल यूकेलिप्टस की लकड़ी से भी ज़्यादा महंगा होता है और ये मेडिसिन में जो है बहुत ही ज़्यादा काम आता है।
जी। जी। जी।
तो एक तो पत्ती से हमें तेल मिल जाता है। दूसरे एक बात मैं आपको और बता दूं कि जो मैंने गांव में जाकर के देखा है कि यूकेलिप्टस की पत्ती जो है अगर उसको हम जलाएं तो ये बहुत ही ज़्यादा तेज़ जो है आंच देती है।
जी। जी।
तो इसको जो है यूकेलिप्टस की पत्ती को जो है गांव वाले इकट्ठा कर लेते हैं और जहां गुड़ बनने का काम होता है, जहां गुड़ की भट्टियां चलती हैं, उसमें ईंधन की आवश्यकता पड़ती है, तो इसकी सूखी हुई पत्ती को भी इकट्ठा करके और इसको जो है ईंधन के काम में लेकर के आते हैं और बहुत ही तेज़ी से जलती है और बहुत आंच देती है ये।
जी। जी। जी।
तो यूकेलिप्टस की पत्ती हरी अवस्था में उसने तेल दिया, गिरी सूख गई तब भी उसने काम दिया, और अगर सड़ गई तब भी उसने काम दिया, तो वो आपकी कंपोस्ट बन गई।
जी।
तो यूकेलिप्टस का जो पूरा पौधा है उसमें कहीं भी कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको फायदेमंद ना हो।
जी। मतलब कह सकते हैं कि पर्यायवाची है यूकेलिप्टस उपयोगिता का, उसकी हर चीज़ महत्वपूर्ण है। सर ये भी कहा जाता है कि ऑस्ट्रेलिया में मधुमक्खियां जो हैं इसके फूलों से पराग लेकर ही शहद इकट्ठा करती हैं।
हाँ, देखिए, इसमें जो फूल आता है वो बहुत ही सुहावना होता है, आकर्षण करता है, और मधुमक्खियां जो हैं वो वाइल्ड लाइफ में इस पर जो है अपना घर बनाती हैं, अपने छत्ते बनाती हैं और वहीं जो है उसको शहद।
जी। जी।
तो ऑस्ट्रेलिया में जो बहुत अधिकांश मात्रा में यूकेलिप्टस के द्वारा जो है वो शहद इकट्ठा कर लिया जाता है।
जी।
तो यूकेलिप्टस का तेल हो गया, आपको शहद मिल गया, और ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और अमेरिका, इसमें यूकेलिप्टस की जो लकड़ी है इसका सबसे ज़्यादा उपयोग जो हो रहा है वो हो रहा है कागज़ की फैक्ट्रियों में।
दवाइयाँ मिली। जी। जी। जी।
इसकी लुगदी बनाई जाती है सात साल का पौधा जो 35 मीटर लंबा हो जाता है, ऑस्ट्रेलिया में उसको तुरंत काट करके और कागज़ फैक्ट्रियों में इसको भेज दिया जाता है और वहाँ इसकी लुगदी बना करके और इससे जो है वो हम कागज़ तैयार करते हैं।
जी। एक ज़रूरी बात जो मैं जानना चाहूँगी कि यूकेलिप्टस का जो पौधा होता है वो कितने समय में, कितने वर्ष में पूर्ण हो जाता है जब एक किसान उससे मुनाफा ले सकता है अपना?
देखिए, जो इसकी इकोनॉमिक्स का अध्ययन किया गया है उसके अनुसार अगर किसान भली प्रकार से यूकेलिप्टस की खेती करता है तो उसको आठ साल में सत्तर प्रतिशत लाभ प्राप्त हो जाता है,
जी। जी, मतलब जो कार्यक्रम के शुरुआत में हमने बात कही थी वो सार्थक हुई कि लागत और मेहनत कम है और मुनाफा ज़्यादा है।
मुनाफा ज़्यादा है।
चलिए, बहुत ज़रूरी और महत्वपूर्ण बातें आपने यूकेलिप्टस से जुड़ी हमें बताई, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया स्टूडियो में आने के लिए।
आपने मुझे यहाँ किसानों को लाभान्वित करने के लिए आमंत्रित किया, उसके लिए मैं आपका महान आभारी हूँ।
जी, तो आज के कार्यक्रम में हमें अवधेश शुक्ला जी ने बताया कि यूकेलिप्टस के लिए कौन-कौन सी चीज़ें ज़रूरी होती हैं, कैसे उसकी खेती की जाए। एक भ्रांति जिस पर से पर्दा उठा कि यूकेलिप्टस को अलग से पानी की ज़रूरत बिल्कुल नहीं होती, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि यूकेलिप्टस बहुत ज़्यादा पानी सोखता है। अगर आप चाहते हैं या आप सोच रहे हैं कि यूकेलिप्टस की आप खेती करें तो बिना किसी चिंता के, बिना किसी ज़रूरत को महसूस किए हुए आप उसकी खेती आसानी से कर सकते हैं। अगर आप इसके बारे में बहुत ज़्यादा जानकारियाँ लेना चाहते हैं तो कृषि विज्ञान केंद्रों में जाके आप इसकी जानकारियाँ भी जुटा सकते हैं। आज के कार्यक्रम में इतना ही, लेकिन अगर आप कार्यक्रम के बारे में कोई सुझाव या सलाह हम तक पहुँचाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए पते पर लिख भेजें।
हमारा पता है 302 A Poseidon tower off Yari road, Versova, Andheri west, Mumbai चार शून्य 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 छः एक। हमारा ईमेल आईडी है B K K at green T V India dot com. आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। हमारे फ़ोन नंबर हैं शून्य एक दो शून्य चार नौ आठ शून्य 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 और चार नौ आठ शून्य शून्य एक एक। अपने टीवी पर Green TV देखने के लिए अपने केबल ऑपरेटर या डीटीएच ऑपरेटर को तुरंत कॉल करें और हमें लिख भेजें info at green T V India dot com पर। एसएमएस या व्हाट्सएप करें नौ सात छः नौ पाँच सात सात शून्य चार नौ पर।
फिलहाल आज के कार्यक्रम में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्ते।